Good morning everyone, जल्दी जल्दी बताओ आपको आवाज़ आ रही है? Good morning, good morning, good morning. पहले तो जल्दी जल्दी बता दो आपको आवाज़ क्लियर है? Am I audible? आवाज़ क्लियर है सबको? यस क्लियर है जी। और मैं तब तक अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपनी क्लास शेयर कर देता हूँ ताकि बाकी बच्चों को भी नोटिफिकेशन वगैरह मिल जाए, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे आज के इस सेशन को जो हमारा है set number seven. Yes, set number seven. और मैं तब तक अपने टेलीग्राम, ऑल राइट, ग्रेट <clears throat> जी। सो गाइज आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा set number seven general studies MCQs, जो आपको आने वाले एग्जाम में आपको हेल्प करेंगे। पीसीएस और अन्य कोई भी एग्जाम आप दे रहे हैं जिसमें आपको जनरल स्टडीज़ का पार्ट रहेगा, सो सभी एग्जाम में आपको ये हेल्प करने वाला है। इंडिया का कोई भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं। तो स्टार्ट करेंगे आज का सेट नंबर सेवन और इस क्लास को लेके आ रहा हूं मैं। मेरा नाम है डॉक्टर विपन गोयल। बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। I am very very sorry कि मैंने जो पीडीएफ्स हैं वो शेयर नहीं करी, मैंने आपको प्रॉमिस भी किया था, बट हाँ पक्का हंड्रेड परसेंट जैसे मर्जी आपका हाल हो कि इस क्लास के बाद आज के क्लास की भी और बाकी भी पीडीएफ जो है मैं टेलीग्राम चैनल के ऊपर यहाँ पे शेयर कर दूंगा, जितनी भी पेंडिंग पीडीएफ हैं। मतलब मेरा जो लैपटॉप है ना, लैपटॉप की पूरी स्क्रीन भर चुकी है क्योंकि मैं हमेशा फोल्डर्स के बाहर रखता हूँ जो आप लोगों के साथ चीज़ें शेयर करनी होती हैं। तो ऑब्वियसली बात है मैं सारी शेयर कर दूंगा आज। आज मैं आ, बिल्कुल मतलब यहाँ पे आ, जो है पीडीएफ्स वगैरह जो भी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करनी है वो मैं आज कर दूंगा, ठीक है। बाकी आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, कोई पेपर एग्जाम डाउट्स हो तो आप मुझे यहाँ पे ईमेल कर सकते हैं इस ईमेल आईडी के ऊपर। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। अगर आप PCS Saarthi के ऊपर पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर वीडियो अच्छी लगी एंड में अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, एंड में जब आपको अच्छी लगी तो।
ठीक है, चलिए जी अब क्लास की तरफ आ जाइए और पढ़ने की तरफ थोड़ा सा ध्यान दीजिए। In which of the following state Sundarban mangrove is located? Sundar Sundarban mangrove जो हैं आपके कहां पे लोकेटेड हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये पता होना चाहिए कि मैंग्रोव्स क्या होते हैं। दलदल वाले जो प्लांट्स होते हैं जिसे हम लिटोरल भी कहते हैं, कोस्टल एरियाज में देखने को आपको मिलते हैं, ठीक है, स्वैम्पी दलदल वाले। एक्चुअली क्या होता है कि ये जो प्लांट्स होते हैं ना, ये प्लांट्स जो होते हैं इनकी जो रूट्स होती हैं वो ऐसे पानी में बहुत ज़्यादा अंदर तक जो है धसी होती हैं, जिससे क्या होगा, पानी का कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे वेव्स आ रही हो चाहे साइक्लोन आ रहा हो, तो ये जो हैं ये रूट्स जो होंगी वो अंदर से ऊपर मतलब ऐसे उठ के बाहर नहीं जाएंगी, उसी जगह के ऊपर वो रहेंगी और ये हिलेंगी झूलेंगी नहीं, मतलब इधर उधर तो हो जाएंगे लेकिन ऐसे नहीं कि पानी से निकल जाएंगी। क्लियर? इतना स्ट्रांग होता है ये वेव्स का, साइक्लोन्स का, ये जो अपने जो वॉल्केनोज, एनीथिंग कुछ भी जो है समुद्र में हो रहा है तो उसको बचाता है, सुनामी वगैरह को बचाता है, यानी कि उससे इफेक्ट नहीं होने देता। तो मैंग्रोव्स हमेशा हम अपने कोस्टल एरियाज में चलाते हैं। सो, सबसे बड़ा जो मैंग्रोव्स है इंडिया का, और वो ही आपका सुंदरबन मैंग्रोव है, सुंदरबन डेल्टा भी है, and that is seen in the West Bengal. West Bengal के अंतर्गत देखने को हमें मिलता है। सुंदरबन की बात करता हूं तो सुंदरबन डेल्टा है और ये डेल्टा जो है गंगा और ब्रह्मपुत्रा रिवर मिलके बनाते हैं और वेस्ट बंगाल में है ये। और सुंदरबन में आपकी एक ट्री देखने को मिलते हैं, सुंदरी ट्रीज देखने को मिलते हैं, ये भी आपको याद रखना है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। ये गुजरात, उड़ीसा, भितर, ये आंध्र प्रदेश सभी में देखने को मिलते हैं। जैसे कि उड़ीसा में भितरकनिका नेशनल पार्क है आपका, ठीक है, मैंग्रोव्स भी देखने को मिलते हैं। So this is important one. एक चीज आपको और मैं बताना चाहूंगा, इसी में ही आपके दो क्वेश्चन और निकलते हैं। वो दो क्वेश्चन क्या है, अगर आपसे पूछा जाए इंडिया की कोस्टल स्टेट्स, इंडिया की कोस्टल स्टेट्स जो हैं, लाइक ये वाली कोस्टल स्टेट्स हैं, अगर इंडिया का मेन लैंड कहूं, ये धरती है इंडिया की मेन है, तो ये 6100 किलोमीटर ये कोस्टल स्टेट्स की बाउंड्री है। अगर हम इसमें लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार आइलैंड डाल दें तो 7516.6 किलोमीटर की बाउंड्री आपकी बन जाती है। फिर आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, अच्छा ये बताइए जो हमारी कोस्टल स्टेट्स हैं उनमें से सबसे ज्यादा बाउंड्री जो है वो कहां पे है, मतलब बाउंड्री किसकी सबसे ज्यादा है, तो वो सबसे ज्यादा है आपकी किसकी, दैट इज द गुजरात की। कोस्टल स्टेट्स यानी कि तटीय रेखा जो है वो गुजरात की सबसे ज्यादा देखने को हमें मिलती है। दूसरे नंबर पे आंध्र प्रदेश की देखने को हमें मिलती है। तो ये भी क्वेश्चन आपके सामने आ जाएगा। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? समझ आ गया जी? जी जी जी, बहुत बढ़िया।
जी बढ़िया बढ़िया, ठीक है। चलिए आंसर क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा correct answer. Next question is, अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से सिंथेटिक डिटर्जेंट जो हैं आपके कौन से हैं? सिंथेटिक डिटर्जेंट्स जी, पहली बात तो जो डिटर्जेंट्स होते हैं वो एक्चुअली क्या होते हैं आपके पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, पेट्रोलियम एक्चुअली ये पेट्रोलियम प्रोडक्ट से बने होते हैं आपके डिटर्जेंट्स वगैरह, ठीक है। अब इसमें दो चीजें होती हैं, एक तो हाइड्रोफिलिक एंड होता है, हाइड्रोफिलिक, एक होता है हाइड्रोफोबिक। पॉइंट समझ आया? हाइड्रोफिलिक का मतलब क्या होगा? वाटर लविंग, हाइड्रो मतलब water, water loving, clear. Hydro मतलब वाटर, फोबिक मतलब रिपेलिंग, यानी कि पानी से दूर भागने वाले। हाइड्रोफिलिक एंड जो होता है वो होता है आपका आयनिक पार्ट, जिसमें आयंस वगैरह बनते हैं, और हाइड्रोफोबिक का जो पार्ट होता है वो होता है आपका long carbon chain, long carbon chain होती है आपका हाइड्रोफोबिक पार्ट, ठीक है, जो पानी से दूर भागते हैं। अब बात यहां पे ये आ जाती है कि इसमें डिटर्जेंट कौन सा नहीं है। अब इसमें देखो जी, आयन जो है, आयंस कहां पे बनते हैं? आयंस का मतलब जो पॉजिटिव चार्ज वाला पार्टिकल होता है या नेगेटिव चार्ज वाला, कैटायन, एनायन वगैरह। तो अब इसमें आपने ऑप्शन में देखिए जी, पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयंस कहां पे देखने को मिल रहे हैं। अब आप देख लो, पॉजिटिव तो देखने को मिल रहा है, यहां पे भी है, यहां पे भी है, पॉजिटिव नेगेटिव देखने को मिलते हैं, बट यहां पे जो डी ऑप्शन है आपका, वो आपका कोई भी सिंथेटिक डिटर्जेंट नहीं है, क्योंकि इसमें कार्बन की चेन देखने को मिल रही है। ये वाला चेन तो देखने को मिल रहा है हमें, कार्बन चेन तो देखने को मिल रही है, लेकिन ये आयनिक पार्ट हमें देखने को इसमें से नहीं मिलता, क्योंकि देखो ये भी कार्बन चेन है, ये भी कार्बन चेन है, ये भी और ये भी, लेकिन इसमें जो आयनिक पार्ट है वो आपको ये देखने को मिलता है और यहां पे कोई आयनिक पार्ट आपको देखने को नहीं मिलता। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट वन। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? समझ आ गया? <clears throat> जी जी जी, बहुत बढ़िया। Yes, answer number D is the correct one. Answer number D. This is not a synthetic uh, synthetic detergent. चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए फटाफट।
अगला क्वेश्चन बताइए फटाफट। Which one of the following iron and steel plant is located neither on the iron ore area or on the coal field area but approximately at a midway between them? देखिए जी ये क्या कह रहा है, ये कोई आयरन एंड स्टील प्लांट है, ना तो वो आयरन ओर वाले एरिया में है, ना तो वो कोल फील्ड वाले एरिया में है, लेकिन इन दोनों के एरिया के बीच में हमें देखने को मिलता है। एंड that area is, बता सकते हैं आप लोग ये कहां पे देखने को आपको मिलता है? यस बिल्कुल, हाँ, उस जगह को हम और क्या कहते हैं, industrial capital of, industrial capital of Jharkhand के नाम से भी इसको हम जानते हैं, इंडस्ट्रियल कैपिटल ऑफ झारखंड के नाम से भी उसको जानते हैं। क्लियर? तो आप बता सकते हैं कि ये कौन सा एरिया है? टाटा नगर भी कहते हैं, स्टील सिटी भी कहते हैं, लैंड ऑफ ब्लैक सॉइल के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि उसका जो पहला नाम था वो काली मट्टी था। ये कौन सी जगह की बात कर रहा हूं मैं? काली माटी का मतलब land of black soil. Clear? इसी एरिया को बोलते थे and that area is the Jamshedpur वाला एरिया। आंसर इसमें क्या बनेगा? A is the correct answer. Yes, Jamshedpur जो है ये बिल्कुल ये पहला प्राइवेट, फर्स्ट प्राइवेट जो है आपका आयरन एंड स्टील प्लांट देखने को हमें मिला था। First private iron and steel plant. Clear हो रहा है आप लोगों को? समझ आ रहा है आप लोगों को? यस, आंसर नंबर ए बिल्कुल। जो है रूपाली, खुशप्रीति, ज, जस्सी, ऋषभ, अंकिता, नंतु, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, बिल्कुल सही, ठीक है। सो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका? A is the correct one, A option बिल्कुल सही, A is the correct answer, Jamshedpur. ये कुछ आपको आयरन एंड स्टील प्लांट्स के एरियाज के नाम आपको मैंने बताने हैं। ये पेपर में कोई कई बार क्या होता है कि मैच ऑफ द फॉलोइंग में आ जाते हैं, तो ये वाला पॉइंट याद रखना। राउरकेला स्टील प्लांट कहाँ पे है आपका? उड़ीसा में है। बर्नपुर जो है स्टील प्लांट वेस्ट बंगाल में है। दुर्गापुर स्टील प्लांट वेस्ट बंगाल में है। कल्टी स्टील प्लांट वेस्ट बंगाल में है। जमशेदपुर स्टील प्लांट झारखंड में है। बोकारो स्टील प्लांट आपका झारखंड में देखने को हमें मिलता है। So all these are the points जो आपको याद रखने हैं। पेपर में मैच ऑफ द फॉलोइंग में भी पूछे जा सकते हैं और आपको नॉर्मली भी पूछा जा सकता है कि राउरकेला कहाँ पे है, बर्नपुर कहाँ पे है, दुर्गापुर कहाँ पे है। सो ये एरियाज के नाम भी पूछे जा सकते हैं आपको, तो पेपर में ध्यान रखना, किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मैच ऑफ द फॉलोइंग में भी पूछा जा सकता है और भी तरीके से। एक चीज आपको और बताना चाहूंगा, आयरन एंड स्टील प्लांट की अगर आपने बात करी थी, आयरन एंड स्टील प्लांट की, तो सेकंड फाइव ईयर प्लान आया था हमारा, सेकंड फाइव ईयर प्लान जिसे हम 56 से 61 तक चलाया था, जिसे हम नेहरू महालनोबिस प्लान भी कहते हैं, नेहरू महालनोबिस प्लान के नाम से भी जानते हैं। पॉइंट समझ आया? और इसके अंदर जो है हमने तीन आयरन एंड स्टील प्लांट चलाए थे। वो तीन आयरन एंड स्टील प्लांट कहां पे थे? राउरकेला में, जो ऑप्शन में लिखा हुआ है यहाँ पे राउरकेला, ठीक है। और उसके बाद जो है आपका दुर्गापुर, ठीक है, दुर्गापुर कहां पे है? वेस्ट बंगाल में। किसकी मदद से खुला था? ब्रिटेन की मदद से खुला था, ठीक है। और राउरकेला जो है आ, आ, एक है आपका भिलाई, भिलाई जो है छत्तीसगढ़ में है, छत्तीसगढ़ में है। और ये किसकी मदद से खुला था? ये खुला था रशिया की मदद से। और जो राउरकेला है जर्मनी की मदद से खुला था, वेस्ट जर्मनी की मदद से, वेस्ट जर्मनी की मदद से। और ये है उड़ीसा में, ये है उड़ीसा में। क्लियर हो गया? So these three iron and steel plants भी आपको याद रखने हैं। So these are very important point. Clear हो गया आप लोगों को जी? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो पेपर में इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं तो गड़बड़ मत कर देना पेपर में। यस, <clears throat> अगला क्वेश्चन देखिए जी फटाफट। Which of the following pairs are isoelectronic? What is this? What is the meaning of isoelectronic? Now, isoelectronic का मतलब ये है, आइसो मतलब सेम, इलेक्ट्रॉनिक मतलब इलेक्ट्रॉन, मतलब जहां पे आपके सेम इलेक्ट्रॉन देखने को हमें मिलते हैं वो क्या चीज होती है आपकी आइसो इलेक्ट्रॉनिक होती है। क्लियर हो गया आप लोगों को? अब इनके एटॉमिक नंबर भी पता होने चाहिए, तभी तो आप निकाल सकते हैं। आप मुझे बताइए कि मैग्नीशियम का 12 होता है, जब प्लस टू लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये लूज करेगा तो ये बन जाएगा 10। आर्गन का कितना होता है? 18। तो ऑब्वियसली बात है 10 और 18 का तो कोई मेल नहीं है, तो option number one is the wrong one. Sodium का होता है 11, पॉजिटिव लिखा हुआ है तो बन गया 10। ऑक्सीजन का होता है 8, 2 माइनस लिखा होता है तो 10। एल्यूमिनियम का होता है 13 और 13 प्लस में है तो ये बनेगा 10। क्लोरीन का 17 और माइनस में है एक 18। पोटाशियम नियॉन का होता है आपका 10। पोटाशियम का कितना होता है बता सकते हैं आप लोग? यस, पोटाशियम का कितना होता है देखूं मैं कितने आते हैं आप लोगों को। पोटाशियम का 18 और एक 19, तो ये ऑब्वियसली बात है नहीं बनेगा, तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक कौन से बने आपका? बी ऑप्शन बनेगा correct answer. Na positive and O2 minus. Clear हो गया आप लोगों को? यस, समझ आया तुम्हें? आंसर नंबर बी समझ आ गया ना आप लोगों को? ये क्वेश्चन समझ आ गया था ना? प्लीज क्लियर कि हाँ आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया था जो मैंने अभी आपको बताया था, आइसो इलेक्ट्रॉनिक वाला।
जल्दी से जल्दी बताइए। यस, एनायन होते हैं जो गेन कर लेते हैं इलेक्ट्रॉन्स को, नेगेटिव चार्ज हो जाता है उनके ऊपर, और कैटायन जो होते हैं वो आपका ए, जो है वो गेन कर लेते हैं पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि वो अपना इलेक्ट्रॉन जो है वो लूज कर देते हैं। यस <coughs> चलिए जी अगला आंसर बताइए। बॉक्साइट को हम as a principal raw material की तरह यूज करते हैं कहां पे? यहां पे बताइए जी। बॉक्साइट जो है और है एल्यूमिनियम की, तो पहले तो आंसर बनाएंगे हम A option is the correct answer. Aluminium की ओर जो है बॉक्साइट तो है ही है, और इसके साथ और कौन सी है? That is corundum. Corundum is the ore of the aluminium, number one. और एल्यूमिनियम जो है आपका अर्थ क्रस्ट में, अर्थ क्रस्ट में मिलने वाला सबसे ज्यादा जो मेटल है आपका वो कौन सा होता है? एल्यूमिनियम होता है। नंबर वन क्लियर हो गया आप लोगों को। और सीमेंट की अगर मैं बात करूं, ये सिलिकेट्स होते हैं of calcium and aluminium. Clear हो गया। सिलिकेट्स होते हैं ये कैल्शियम और एल्यूमिनियम के, कौन? सीमेंट वगैरह। क्लियर। और सीमेंट में अगर हम रॉ मटेरियल की बात करें तो इसमें क्ले भी होता है, लाइमस्टोन भी होता है। ये क्वेश्चन आते हैं पेपर में, ध्यान रखना जो मैं वर्ड यूज कर रहा हूं कि सीमेंट में क्ले भी होता है, लाइमस्टोन वगैरह भी आपको देखने को मिलता है। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को। एक सीमेंट के ऊपर एक क्वेश्चन और भी आता है, क्या? अगर मैं सैंड की बात करता हूं, सैंड के साथ हमने सीमेंट डाल दिया प्लस वाटर डाल दिया, तो ये क्या बन जाता है? ये बन गया मोटार। ये क्या बन जाता है? मोटार बन जाता है। मिट्टी डाल दी, सीमेंट डाल दिया, पानी डाल दिया, तो ये क्या बन जाएगा आपका? मोटार बन जाएगा। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को। और अगर मैं कहूं मोटार के साथ जो चिप्स होते हैं, स्टोन चिप्स, पत्थर, वो अगर हमने डाल दिए तो ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा ग्रेवल। क्या कहते हैं इसको? ग्रेवल कहा जाता है। पॉइंट क्लियर हो गया। ग्रेवल कहते हैं, यस नहीं, जानबूझ के डाला था मैंने ये वर्ड। मोटार और स्टोन चिप्स के अगर हम डालते हैं तो बन जाता है कंक्रीट। पॉइंट क्लियर हो गया, कंक्रीट। और ये स्टोन चिप्स जो होते हैं इसी को ही हम क्या कहते हैं? ग्रेवल कहा जाता है, याद रखना। अगर मैं कहूं कि कंक्रीट के साथ, कंक्रीट के साथ हमने स्टील बार्स डाल दी, यानी कि स्टील की बार्स हमने डाल दी, तो क्या बन जाएगा? That is reinforce cement, RCC, reinforce cement बन जाएगा। क्लियर हो गया आप लोगों को। तो this is very very important. ये पेपर में क्वेश्चन आते हैं, mortar, concrete, RCC, reinforce cement होते क्या हैं, आपको डिफरेंस पूछे जा सकते हैं, किसी भी तरीके से यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फर्टिलाइजर्स की अगर मैं बात करता हूं तो इसके लिए रेवोल्यूशन कौन सा था? ग्रे रेवोल्यूशन देखने को हमें मिलता था। फेरो मैंगनीज की बात करूं, they are ferromagnetic, completely magnetised हो जाते हैं ये।
जिसमें आपका कोबाल्ट आता है, आयरन आता है, ये आपके फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस देखने को हमें मिलते हैं, निकल, कोबाल्ट और आयरन वगैरह। तो answer number one is the correct answer. ये पोर्टलैंड सीमेंट है। पोर्टलैंड सीमेंट में क्वेश्चन पूछा जाता है कि पोर्टलैंड सीमेंट में सबसे ज्यादा हमें क्या देखने को मिलता है, तो आप कहेंगे लाइम, कैल्शियम ऑक्साइड, दूसरे नंबर पे सिलिका, क्लियर, और तीसरे नंबर पे एल्यूमिना। बस ये दो तीन याद कर लो, अगर आपसे पेपर में पूछ लिया जाए कि पोर्टलैंड सीमेंट में सबसे ज्यादा क्या मिलता है। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को, तो ये चीज याद रखना। चलिए जी अगला आंसर बताइए। Which Indian businessman favored the healthy capitalism in helping Gandhiji to work towards a common object? Capitalism क्या होता है? कैपिटलिज्म जिसमें प्राइवेट सेक्टर के पास चीजें होती हैं सारी, क्लियर, और गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल नहीं होता, वहां पे होता है लेजेस फेयर का फिनोमिना। लेजेस फेयर का फिनोमिना इसमें देखने को हमें मिलता है, जहां पे गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल नहीं होता, सारा कंट्रोल प्राइवेट सेक्टर के पास होता है, प्राइवेट सेक्टर हर चीज को देखता है। पॉइंट समझ आया आप लोगों को? नाउ द क्वेश्चन इज कि प्राइवेट सेक्टर को तो तुम देख ले दे रहे हो, गवर्नमेंट का कोई इंटरफेयर नहीं कर रहे, और इन्होंने क्या वर्ड यूज किया? हेल्दी। हेल्दी का मतलब ये है कि प्राइवेट सेक्टर के पास चीजें तो होनी चाहिए, कंपटीशन जो है एक अच्छा कंपटीशन होना चाहिए जिससे क्या है मार्केट ग्रो करे। आज मैं अगर बात करूं कैपिटलिस्ट कंट्रीज के बीच में बहुत ज्यादा ग्रो करी हुई हैं, लेकिन अगेन कंपटीशन बहुत ज्यादा है। और आज आप देख रहे हैं, अगर मैं बात करूं आप लोगों की, आप स्टूडेंट हैं, एग्जाम एक है, बच्चे एग्जाम की सीटें हैं सपोज 500 या 1000 सीटें हैं, उस एग्जाम को भरने की जो संख्या है, बच्चों की संख्या जो है वो 3 लाख है। तो मतलब that is the that is the that is not the healthy capitalism, that is the capitalism, मतलब प्योर कैपिटलिज्म, मतलब चीजें इतनी हैं और इतने सारे उसके पीछे पड़े हुए हैं। तो दैट मींस ये कंपटीशन है, कंपटीशन में जो सक्षम होगा वो आगे निकल जाएगा, वो क्लियर कर लेगा। तो दैट इज द कैपिटलिज्म जिसमें गवर्नमेंट का कोई इंटरफेयर नहीं है। गवर्नमेंट ने बोल दिया कि ये सब सबके लिए एक मार्केट प्लेस है, आओ बिजनेस करो, ट्रेड करो। पॉइंट समझ आया आप लोगों को? लेजर स्फीयर का फिनोमिना ये देखने को हमें मिलता है। तो हेल्दी कैपिटलिज्म होना चाहिए। हेल्दी कैपिटलिज्म का मतलब ये है सबको चीजें अपॉर्चुनिटी सबको बराबर मिलनी चाहिए। तो हेल्दी कैपिटलिज्म के लिए ये किसने बोला था? घनश्याम दास बिरला ने बोला था। Answer number A is the correct answer. Answer number A is the correct one. Very very important point. Clear हो गया आप लोगों को जी? समझ आ गया आप लोगों को? Answer number A. एक चीज आपको मैं बताना चाहूंगा, फिकी, Federation of Indian chambers of commerce, federation of industrial chamber of commerce, clear, ये इसकी फुल फॉर्म होती है, federation of Indian chamber commerce industry, हाँ ये इसकी फुल फॉर्म होती है फिक्की की। तो फिक्की बना था 1927 में, ठीक है। अब हेल्दी कैपिटलिज्म की बात करी थी, तो ये किस चीज के लिए, किस चीज को रेगुलेट करने के लिए अथॉरिटी है? अगेन इंडस्ट्री वगैरह को रेगुलेट करने के लिए चैम्बर बनाया गया है। तो फिक्की को बनाया किसने था? घनश्याम दास बिरला ने, आंसर नंबर वन, क्लियर। और इनके साथ थे पुरुषोत्तम दास। ये बनाया गया था कब? 1927 में। किसके कहने पे? गांधी जी के कहने पे। तो वही सेम क्वेश्चन यहां पे देखने को हमें मिलता है। पॉइंट समझ आया? सेम ही क्वेश्चन है, जो ये वाली चीज है इसको फिकी में लगा लो, फिकी को इसमें लगा लो, किसी भी तरीके से लगा लो, क्वेश्चन वही है सेम का सेम। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? Answer number one is the correct answer, answer number one, clear. ये टी टी कृष्णमाचार्य की अगर मैं बात करता हूं तो ये पता कौन है आप लोगों को? ड्राफ्टिंग कमेटी के अंदर एक मेंबर थे, ड्राफ्टिंग कमेटी जो हमारी संविधान की ड्राफ्टिंग कमेटी थी। चलिए अगला आंसर बताइए। 2011 का जो सेंसस हुआ था, जनगणना हुई थी आपकी, तो उसमें जो पॉपुलेशन मूवमेंट देखने को आपको मिली थी, यानी कि एक एरिया से दूसरे एरिया में अगर लोग जाते हैं तो वो कहां से ज्यादा गए हैं, गांव से गांव तक, शहरों से गांव तक, गांव से शहरों में और शहरों से शहरों में। तो ये कौन सी पॉपुलेशन हमें देखने को मिली, सबसे ज्यादा हमें कहां पे देखने को मिली? अगर मैं 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग बात करता हूं, 53.82 पॉपुलेशन जो माइग्रेट हुई है एक एरिया से दूसरे एरिया में, वो हुई है गांव से गांव में ही आपकी गई है, गांव से गांव में ही गई है। चाहे आप काम की वजह से लगा लो, शादियों की वजह से लगा लो कि एक गांव से लड़की की शादी दूसरे गांव में हो गई है, या किसी भी काम की वजह से लगा लो, एनीथिंग, बट गांव से गांव में ही आपकी सबसे ज्यादा माइग्रेशन देखने को हमें मिली है। That is the rural to rural 53.82। और ये किसके अकॉर्डिंग है? 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग देखने को हमें मिला है। पॉइंट समझ आया आप लोगों को जी? पॉइंट समझ आया? और अगर मैं बात करता हूं रूरल टू अर्बन की, ये 20% है, और अर्बन ये अर्बन टू अर्बन की बात करूं तो ये भी आपका 20% देखने को हमें मिला है। पॉइंट क्लियर हो गया। गांव से शहरों में लोग 20% हुए हैं, शहरों से बड़े शहरों में भी 20% देखने को हमें मिले हैं, लेकिन मेन पॉपुलेशन जो है, यस समझ आया, तो ये 53.82 पॉपुलेशन गांव से गांव में ही देखने को हमें मिलती है। Answer number one is the correct answer. Clear हो गया आप लोगों को? चलिए अगला क्वेश्चन बताइए। एक बच्चा कह रहा है कि सर ये क्वेश्चन पहले भी बताया था। सर तो पहले बहुत कुछ बताते हैं, <clears throat> सर तो सब कुछ ही बताते हैं, लेकिन बात यह है कि आप लोग बता ही नहीं पाते पेपर में जाके, फिर गड़बड़ कर देते हो वहां पे।
जी। अगला क्वेश्चन बताइए। ये एक पेंटिंगर हैं, ये वाले जो हैं, और उन्होंने ये पेंटिंग बनाई है, ठीक है, जिसका नाम है द इन मेमोरियम। इसका नाम क्या है? इन मेमोरियम इसका नाम है। एक्चुअली जो क्रिश्चियन लेडीज थी, 1857 का जो रिवोल्ट हुआ था, तो ऑब्वियसली बात है ये भी लड़े थे, अंग्रेज भी लड़े थे। तो अंग्रेज जब लड़े थे तो उनकी भी डेथ हुई है, तो उनकी जो वाइफ हैं या लेडीज हैं उनके बारे में एक जो है ये पिक्चर बनाई गई थी उनकी, the British lady in India during the 1857 mutiny. अब बात ये है इस चीज को क्रिएट किसने किया था? इस चीज को क्रिएट किया था Joseph Noel Paton. Answer number B is the correct answer. Joseph Noel Paton ने इस चीज को क्रिएट किया था। Answer number B is the correct answer. चलिए अगला आंसर बताइए। ये तो बता ही दोगे, ऑप्शन मतलब पेपर में आ, ये फोटो ही दिख रही है आप लोगों को, तो आप बता ही देंगे जी। सोयाबीन जो है प्रोड्यूस करने वाली स्टेट कौन सी है? सोयाबीन को हम मानते हैं बहुत अच्छा सोर्स, प्रोटीन का अच्छा सोर्स माना जाता है, और प्रोटीन जो होता है अमीनो एसिड के बने होते हैं, और प्रोटीन में कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन देखने को मिलता है। Nitrogen is the essential part for the protein, ठीक है, दिस इज इंपॉर्टेंट वन। अब बात यह है कि सबसे ज्यादा आपको सोयाबीन कहां पे देखने को मिलती है? That is in the Madhya Pradesh. Madhya Pradesh के बाद जो है वो मिलती है महाराष्ट्र में, फिर मिलती है राजस्थान में। तो ये तीन भी पूछे जा सकते हैं कि मध्य प्रदेश के बाद कौन सा नंबर आता है, महाराष्ट्र का, और उसके बाद राजस्थान का नंबर आता है। Answer number B is the correct one. Answer number B super important part है ये, Madhya Pradesh is the correct one, Madhya Pradesh, clear. Madhya Pradesh के अकॉर्डिंग एक और मैं बात करना चाहूंगा यहाँ पे, पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व जो आपके बारहवां बायोस्फीयर रिजर्व बना किसका, यूनेस्को के मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम का बना। पन्ना ब, पन्ना जो है माइंस में है, जो डायमंड के लिए फेमस है, हीरो के लिए। और डायमंड सिटी किसे कहते हैं हम लोग? सूरत को कहते हैं। पॉइंट समझ आया आप लोगों को, ये याद रखने वाला पार्ट है। मध्य प्रदेश में एक चीज और है, अगर आपसे पूछा जाए <coughs> फॉरेस्ट एरिया सबसे ज्यादा कहां पे है, तो वो भी मध्य प्रदेश में है। परसेंटेज वाइज पूछा जाए तो मिजोरम में देखने को हमें मिलता है। फॉरेस्ट जो होते हैं, फॉरेस्ट ये कौन सी किसके लिस्ट में आते हैं, सेंटर, स्टेट और कंकरेंट लिस्ट में। ये आते हैं कंकरेंट, यानी कि समवर्ती सूची में आते हैं। ये सेंटर और स्टेट दोनों मिलके इसके ऊपर कानून बनाते हैं, कंकरेंट लिस्ट में देखने को हमें मिलते हैं। और इसको फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट द्वारा जो है बदला बदला गया था। पहले ये स्टेट का पार्ट होता था, अब इसको कंकरेंट लिस्ट में डाल दिया। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट द्वारा पांच चीजें स्टेट से कंकरेंट लिस्ट में हमने डाली थी। वो कौन कौन सी चीजें थी? Education, forest, protection of wild life and animals, clear हो गया आप लोगों को। और और क्या था? वेट एंड मेजर्स, वेट एंड मेजर्स, और क्या था? Administration of justice, administration of justice. ये पांच चीजें जो हैं स्टेट से निकाल के हमने कहां पे डाली थी? कंकरेंट लिस्ट में डाली थी। तो this is again very very important point, clear. तो एक ही क्वेश्चन से पता नहीं कितने क्वेश्चन बन गए। हाँ एक और बता देता हूं, फॉरेस्ट रिसर्च सेंटर कहां पे है आपका? देहरादून में। Dehradun is the capital of Uttarakhand. Dehradun में आपके सर्वे ऑफ इंडिया के भी हेडक्वार्टर देखने को हमें मिलते हैं, इंडियन मिलिट्री एकेडमी भी वहां पे देखने को हमें मिलती है। तो answer number B, Uttar Pradesh, sorry Madhya Pradesh is the correct one, Madhya Pradesh. <clears throat> अगला बताइए, which of the following can charge as an insulator? What is the meaning of insulator now? Insulator word का मतलब क्या होता है? इंसुलेटर वर्ड का मतलब ये होता है जहां से करंट बिल्कुल भी पास नहीं करता। जैसे रबड़ की बात करूं, वुड की बात करूं, दे आर इंसुलेटर्स. तो इनमें से कौन सी जो इलेक्ट्रिसिटी है वो इंसुलेटर की तरह काम करती है? तो कौन सी इलेक्ट्रिसिटी है यहाँ पे? यस बता सकते हैं, यस, स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी। कई बार क्या होता है, आप लोगों को देखा होगा आप लोगों ने, कोई भी चीज को आप हाथ लगाते हैं तो हल्का सा करंट लगता है, और वो अगर करंट एक्चुअल में हमें लगता तो हमारी पूरी बॉडी में निकल जाता। पॉइंट समझ आया? तो स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी जो है इंसुलेटर की काम करती है, वो हमारी बॉडी से पास नहीं होने देती, लेकिन हाँ आपको फील जरूर आती है कि करंट लगा है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि वो बॉडी से पास कर गई, वो इंसुलेटर की तरह काम कर रही है वहां पे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? Answer number B is the correct answer. Clear हो गया आप लोगों को? जी जी, answer number B, that is static electricity is the correct correct answer. Current को मापने वाला यंत्र, करंट के यूनिट कौन से होते हैं? एम्पियर, याद रखना है आपको, ठीक है। And that's it, answer number B is the correct one. चलिए अगला आंसर बताइए। ये क्वेश्चन बड़ा मजेदार है आपका जी, ये क्वेश्चन बहुत मजेदार है। Which of this is a legislative power of the president according to the constitution? Question बहुत मजेदार है ये वाला। लेजिस्लेटिव पावर का मतलब क्या होता है? कानून बनाने वाली शक्ति, मतलब इसके पास कानून बनाने की शक्ति है, कानून ये बना सकता है। कौन बना सकता है? राष्ट्रपति। संविधान में ये पावर है। तो कौन सी चीज है? To summon the session. Summon का मतलब क्या होता है? बुलाना, मतलब लोकसभा को बुलाओ, राज्यसभा को बुलाओ। Propagate the session of the parliament, मतलब रोक देना किसी चीज को। अर्जन मतलब एक रिसेस कर देना, जैसे आ, स्कूल में हमारे आधी छुट्टी होती थी ना कि हाँ दस मिनट बाद या पंद्रह मिनट बाद या आधे घंटे बाद आपकी क्लास स्टार्ट हो जाएंगी, खाना खा लीजिए। अर्जन का मतलब वो होता है कुछ टाइम के लिए रिसेस करना।
Promulgate ordinance. Ordinance क्या होती है? This is the legislative power of the राष्ट्रपति और प्रेसिडेंट। ऑर्डिनेंस क्या होती है? फर्स्ट ऑफ ऑल ऑर्डिनेंस एक सीधा का सीधा कानून है, एग्जीक्यूटिव लॉ है ये। पॉइंट समझ आया? सीधा का सीधा ये कानून है और ये कौन सी पावर है उसकी? राष्ट्रपति की legislative power. What is the meaning? इसका मतलब क्या है? आर्टिकल 123 में लिखा गया है, जब पार्लियामेंट जो है वो सेशन में नहीं होती, जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं होती, सेशन में ना होने का मतलब लोकसभा और राज्यसभा सदन में नहीं है, तो उस केस में क्या होता है? उस केस में अगर राष्ट्रपति को लगे कि हमारे देश में एक ऐसी सिचुएशन बनी हुई है जहां पे कानून बनाना जरूरी है, तो राष्ट्रपति क्या करते हैं? राष्ट्रपति ऑर्डिनेंस इशू कर देते हैं। और ये कब इशू करते हैं? जब पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट सेशन में नहीं है। Point clear? ये ऑर्डिनेंस की शक्ति कितने टाइम तक लगती है? छह महीने तक लगती है। अगर छह महीने बाद पार्लियामेंट को लगे कि ये चीज नहीं होनी चाहिए, कंटिन्यू नहीं होनी चाहिए, तो छह महीने बाद ये खत्म हो जाती है। लेकिन राष्ट्रपति को मतलब पार्लियामेंट को लगे कि होना चाहिए, बढ़ना चाहिए, तो छह हफ्तों के अंतर्गत जो है इस चीज को, बिल को पास करना जरूरी होता है और वो कानून बनाना जरूरी होता है, एक्ट बनाना जरूरी होता है। तो अगर आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछा कि जब राष्ट्रपति ऑर्डिनेंस इशू करते हैं तो कितने टाइम की अवधि होती है, तो छह महीने मैक्सिमम टाइम, that is छह महीने प्लस छह हफ्ते, ये इसकी मैक्सिमम ड्यूरेशन होती है ऑर्डिनेंस की। और हमेशा जब भी राष्ट्रपति ऑर्डिनेंस इशू करते हैं, ये किसकी मदद से करते हैं? यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से कंसल्ट करके जो है ये सारी चीजें करते हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। क्लियर हो गया आप लोगों को? समझ आ गया आप लोगों को जी? समझ आया? तो answer number D is the correct one. चलिए जी अगला आंसर बताइए। शहीद Laxman Naik the noted freedom fighter, ये कौन सी स्टेट से बिलोंग करते हैं? देखो मैं आपको आपको चीज बताता हूँ, आप हमेशा जब आप पेपर अटेम्प्ट करते हैं आप कहते हैं कि सर ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया। देखो ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं एग्जामिनर कभी कभी डाल देता है, ठीक है। तो बस इन क्वेश्चंस को आपको देखना होता है। अगर मैं प्रिपेयर करवा रहा हूं आप लोगों को तो पढ़ लीजिए। अगर आप कोई मॉडल टेस्ट पेपर आप अटेम्प्ट कर रहे हैं या कोई मॉक टेस्ट वगैरह अटेम्प्ट करते हैं या कोई भी कहीं से भी आप पढ़ रहे हैं, तो उसमें से ऐसे क्वेश्चंस आप अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लिया कीजिए ताकि एंड टाइम में उसको एक बार देख ले। क्या होता है कि ऐसे क्वेश्चन हमें नहीं पता कि कौन से एग्जाम में किस तरीके से पूछे जाते हैं और कैसे आ जाते हैं। तो अदरवाइज अगर आपने नहीं पढ़े होते ऐसे क्वेश्चन तो आप लोगों को ये क्वेश्चन छोड़ने होते हैं, मैं आपको बता दूं। पॉइंट समझ आया? ऐसे क्वेश्चन फिर आपको छोड़ने होते हैं जब आपको पता ही नहीं है, तुक्का लगाने का तो कोई मतलब ही नहीं है। हाँ बाकी हाँ काफी लोग बच्चे क्या करते हैं, जैसे कि आप पीछे का जो सरनेम होता है उसे निकाल लेते हैं, निकाल लेते हैं आंसर वहां से। पॉइंट समझ आया? तो आपको बस इसी तरीके से मैं कहूंगा, बट आंसर इसमें डी बनेगा, Orissa is the correct answer. बस उड़ीसा को हम टिक करेंगे यहाँ पे। क्लियर? एक चीज है मैं आपको बताना चाहूंगा, उड़ीसा में भितरकनिका नेशनल पार्क है, सिमलीपाल टाइगर रिजर्व है यहाँ पे, जहाँ पे आग वगैरह लगती ही रहती है यहाँ पे। और सिमलीपाल टाइगर रिजर्व है। गाहिर माथा बीच है यहाँ पे, गाहिर माथा बीच, जहां पे olive ridley turtle, olive ridley turtle जो हैं वो क्या करते हैं आके मास नेस्टिंग, मास नेस्टिंग करते हैं। और उस मास नेस्टिंग के प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, अरिबदा कहा जाता है। क्या कहते हैं, अरिबदा कहा जाता है। पॉइंट क्लियर हो गया। सो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा डी ऑप्शन। क्लियर हो गया आप लोगों को। उड़ीसा में उदयगिरी और खंडगिरी हिल्स देखने को आपको मिलते हैं। उदयगिरी और खंडगिरी हिल्स। सन टेम्पल कोणार्क में है, लिंगराज टेम्पल भी देखने को हमें मिलता है यहाँ पे। बहुत कुछ है यार उड़ीसा में, चिलिका लेक है यहाँ पे। सो बहुत कुछ हमें देखने को मिलता है उड़ीसा में। Answer number D clear. Chhattisgarh में Guru Ghasidas national park, Kanger valley national park <coughs> हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। एशियाटिक लाइंस के लिए गुजरात फेमस है, और ये कौन सा है यहाँ पे, गिर नेशनल पार्क, समझ आया। और उत्तर प्रदेश में संगम होता है गंगा और यमुना का, इलाहाबाद प्रयागराज में। Answer number D is the correct one, answer number D. Next question बताइए, पीरियोडिसिटी ऑफ हेलेस कॉमेट कितनी होती है? हेलेस कॉमेट, हेली के धूमकेतु की जो आवधिकता क्या है, क्या होती है ये अवधि क्या होती है हेलेस कॉमेट की? देखिए कॉमेट जो होते हैं ये क्या होते हैं, पहली बात तो ये आपकी फ्रोजन बॉडीज होती हैं, बर्फ की, ठीक है, आइसी जाइंट्स होते हैं ये। जब ये सन की तरफ आ रहे होते हैं, स, मतलब सन की तरफ आ रहे हैं, जैसे ये सपोज सन है और ये आइसी जाइंट्स हैं, ये जब इस तरीके पर आ रहे होते हैं तो ये चीज पिघलती चली जाती है। पॉइंट समझ आया? ये चीज पिघलती चली जाएगी और पीछे एक पूंछ की तरह, जो आपको पूंछ की तरह जो है आपको देखने को मिलेगा, एक टेल की तरह पीछे देखने को आपको मिलेगा, and that is comet. Point समझ आया? That is the comet. Clear जी। अब बात यह है कि कौन कितने सालों बाद हमें देखने को मिलते हैं, 75 से 76 सालों के बीच में हमें देखने को मिलते हैं ये हेलेस कॉमेट। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? बिल्कुल सही, answer number D is the correct answer. अब नेक्स्ट टाइम हमें कब देखने को मिलेगा? 2061 में देखने को मिलेगा। देखो मैं आपको चीज बताता हूं, पेपर में जब आपको ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना, तो कई बार कुछ नहीं पता एग्जामिनर का, ये पूछ ले ये हेलेस कॉमेट अगली बार हमें कब दिखेगा, 2061 में दिखेगा। इसको नोट डाउन कर लेना, ठीक है, इसको नोट डाउन कर लेना। हाँ, ला, लास्ट टाइम कब दिखा था? 1986 में दिखा था लास्ट टाइम 1986 में। अब कब दिखेगा? 2061 में दिखेगा। तो note down it, clear, note down कर लेना, पता नहीं कुछ भी एग्जामिनर का क्या डाल दे एग्जाम में। चलिए अगला आंसर बताइए।
Who certifies the money bill? Money bill को सर्टिफाई कौन करता है? मनी बिल का मतलब क्या हो गया आपका? धन विधेयक बिल। क्लियर? एक बिल को मनी बिल कब कहा जाता है? जब इस बिल के ऊपर स्पीकर के साइन हो जाए। जब स्पीकर के साइन हो जाए एक बिल के ऊपर, वो मनी बिल बन जाता है। और मनी बिल आर्टिकल 110 में हमें देखने को मिलता है। क्लियर? नंबर वन, पहले तो आंसर टिक कर लेते हैं। Speaker is the correct answer, speaker of the Lok Sabha. जब तक स्पीकर के साइन नहीं होते। मनी बिल आता कहां पे है? लोकसभा में ही आता है। क्लियर? चौदह दिन की अवधि होती है जिसमें इसको पास करना जरूरी होता है पार्लियामेंट द्वारा। लोकसभा में आएगा, राज्यसभा में भेजा जाएगा। राज्यसभा के पास कोई भी शक्ति नहीं होती मनी बिल के केस में। मनी बिल सिर्फ उसको दिखाया जाता है, ठीक है, मनी बिल उसको दिखाया जाता है। अगर मनी बिल मतलब राज्यसभा चौदह दिन तक उसको अपने पास रखे तो ऑटोमेटिकली वो बिल पास माना जाता है। नंबर वन, अगर मनी बिल में अमेंडमेंट कर दे, बदलाव कर दे, कौन बदलाव कर दे? राज्यसभा। तो लोकसभा की मर्जी होती है उसको माने या ना माने, वो भी उसकी मर्जी है। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो ये भी आपको चीज पता होनी चाहिए। क्लियर? तो that means Rajya Sabha की कोई पावर नहीं है। इस मनी बिल में लिखा क्या होता है? इस मनी बिल में लिखा होता है कोई भी आपने टैक्स बढ़ाया, घटाया, लगाया, वो सैलरीज के बारे में लिखा होगा, लोन रीपेमेंट के बारे में लिखा होगा, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से कोई भी आप पैसा निकाल रहे हैं या खर्च कर रहे हैं, उसमें जुडिशरी के ऊपर पैसा खर्च कर रहे हैं, अप्रोप्रिएशन बिल निकाल रहे हैं, बजट पास करने के लिए पैसा निकाल रहे हैं, समझ रहे हैं आप लोग? तो सब चीजें ये यहाँ पे चीजें लिखी होती हैं। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? सर आप क्वेश्चन बहुत रिपीट करते हो, हमें नए क्वेश्चन नहीं मिल पाते। एक बच्चा कह रहा है कि सर आप नए क्वेश्चन नहीं करवाते, पुराने क्वेश्चन करवा रहे हैं। मैं उस बच्चे को रिप्लाई देना चाहूंगा, बेटा जब पेपर आता है ना तो विपिन सर ही याद आते हैं, क्योंकि विपिन सर के रिपीट कराए हुए क्वेश्चन पेपर में दिमाग में घुस रहे होते हैं। समझ आया? उस टाइम पे विपिन सर की आवाज कानों में आ रही होती है और फटाफट बच्चा टिक करता है। कल मैंने सात या आठ जो है स्क्रीनशॉट शेयर किए थे और इंडिया के डिफरेंट कॉर्नर से वो बच्चे सिलेक्ट हुए थे। तो वो बच्चे सिलेक्ट मेरी आवाज के कारण जो उनके कानों में गूंजती थी एग्जाम टाइम पे, तभी हुए हैं। तुम लोगों ने नए क्वेश्चन करे हैं, बुक लो, मार्केट में इतनी बुक हैं, रोज नए नए क्वेश्चन करो। समझ आया? तो तुम इतना इतनी परेशानी मत लिया करो यार, इतना परेशान मत हुआ करो कि मेरे से पढ़ना है। मार्केट में एक बुक शॉप में जाओ, सारी बुक्स ही बुक्स है, सारे ही नए के नए क्वेश्चन है, करो वहां से, क्या दिक्कत है।
क्या दिक्कत है? कुछ भी दिक्कत नहीं है, करो वहां से सब। You are the king, but but kingdom को बनाने वाला कौन है? मैं। Okay, you are the king but kingdom को बनाने वाला कौन है? इधर बैठा है। समझ आया आप लोगों को? यस। <clears throat> अगला क्वेश्चन बताओ। चलिए अगला क्वेश्चन बताइए। What a view to have animal protection world over the several countries have been brought under the covers of CITES with effect from 26 August 2019. What does E stands in the acronym? Point समझ आया आप लोगों को? एक चीज मैं आपको बता देता हूं, एक्चुअली ये क्वेश्चन जैसे मर्जी उसने डाल दिया, एक्चुअली वो डालना चाहता है साइट्स वर्ड्स के ऊपर क्वेश्चन। व्हाट साइट्स क्या है, साइट्स का मतलब क्या है? यस बता सकते हैं आप लोग? बताओ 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 बताओ। यस, साइट्स का मतलब क्या है? Convention on international trade of endangered species of flora and fauna, इसकी फुल फॉर्म ये है। समझ आया साइट्स की। और जब इंडेंजर्ड स्पीशीज की अगर हम बात करने लग गए तो इसका मतलब ये रेड लिस्ट की बात चल रही होगी, और रेड लिस्ट छापता कौन है? आईयूसीएन छापता है, International Union for Conservation of Nature, जिसके हेडक्वार्टर कहां पे हैं? ग्लैंड स्विट्जरलैंड में देखने को हमें मिलते हैं। नाउ द क्वेश्चन यहाँ पे ई वर्ड का मतलब क्या है? तो ई वर्ड का मतलब यहाँ पे इंडेंजर्ड होता है, तो यहाँ पे आंसर क्या बनेगा? A, that is A option, endangered is the correct answer, लुप्त प्राय जिसे हम कहते हैं। Yes, answer number one is the correct one. Answer number one, endangered is the correct one, endangered, clear हो गया, लुप्त प्राय इज द करेक्ट वन। <clears throat> ये हो गया जी आपका ए। एक चीज आपको मैं बताना चाहूंगा, इको फ्रेंडली, इको फ्रेंडली होता है इको मार्क। अगर आपसे पूछा जाए कि इको मार्क वर्ड का मतलब क्या होता है, ये क्वेश्चन आता है पेपर में, बहुत बार आता है। What is the definition, what is the meaning of the eco mark, that is environment friendly, eco friendly जिसे हम कहते हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? A is the correct answer, that is endangered is the correct one. चलिए जी अगला क्वेश्चन बताओ।
अब यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन जो है ये एनवायरमेंट मिनिस्ट्री ने टाइगर पॉपुलेशन के बारे में हमें बताया कि सबसे ज्यादा टाइगर पॉपुलेशन कहाँ पे देखने को हमें मिलती है। यस, ये वैसे क्वेश्चन नॉर्मल है क्योंकि टाइगर रिजर्व सबसे ज्यादा कहाँ पे है इन ऑप्शंस के according, that is in the Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में ही आपकी टाइगर की पॉपुलेशन सबसे ज्यादा देखने को मिलती है। Answer number B. Madhya Pradesh के बारे में मैं बहुत सारी चीजें बता चुका था, लेकिन कुछ और क्वेश्चन है, जैसे कि टाइगर की अगर मैं बात करूं, टाइगर प्रोजेक्ट हमने 1973 में लगाया था, प्रोजेक्ट टाइगर नंबर वन। और टाइगर का जो आपका साइंटिफिक नेम है वो है Panthera tigris, Panthera tigris, this is the name, Panthera tigris. Clear. Number two, एक यहां पे जब एनवायरमेंट वर्ड आ रहा है, वर्ल्ड एनवायरमेंट डे ये कब होता है? दैट इज 5 जून को होता है। यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम, इसके हेडक्वार्टर कहां पे हैं? नैरोबी कीनिया में देखने को हमें मिलते हैं। ठीक है। एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल जो 2010 में बना था और ये भी एनवायरमेंट केसेस को संभालता है। एनजीटी के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? दिल्ली में हमें देखने को हमें मिलते हैं, दिल्ली में मेन हेडक्वार्टर है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओगे कि ये एनजीटी के चेयरपर्सन कौन है, कमेंट सेक्शन में लिख के बताना मुझे आप लोग। तो answer number B is the correct answer, Madhya Pradesh. चलिए अगला आंसर बताइए, अगला क्वेश्चन बताइए। हाँ जी, एक सेकंड रुकिए, बाकी आप आंसर बताइए इस चीज़ का। ये कुछ ना कुछ यहाँ पे गिरता ही रहता है मेरे से, मेरी टेबल थोड़ी सी ज़्यादा ही भरी रहती है, लैपटॉप, कंप्यूटर, सब चीज़ें। हम्म Gandhi Irwin pact was signed in which year? Gandhi Irwin pact जो साइन हुआ था वो कब हुआ था? एक्चुअली ये पैक्ट साइन क्यों हुआ था? गांधी जी ने उस टाइम पे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च करी हुई थी। नंबर वन, पूरा देश इंडिया गांधी जी के साथ था। इरविन उस टाइम पे गवर्नर जनरल वाइसरॉय है और ये इंग्लैंड में चल रही थी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस, और उस टाइम पे पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होगी थी जिसमें इंडिया की सबसे बड़ी वाली जो आ, हम कह सकते हैं सबसे बड़ी दैट इज क्या कहते हैं उसको, पार्टी आईएनसी पार्टिसिपेट नहीं करी थी, ठीक है। तो इरविन के ऊपर यह दबाव था कि गांधी जी को जैसे मर्जी मनाओ और आईएनसी को पार्टिसिपेट करवाओ राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में। इरविन का उद्देश्य यही था, ठीक है। गांधी जी कहते ठीक है मैं आऊंगा, बदले में आपको क्या करना पड़ेगा, जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर आपने पकड़ रखे हैं उनको छोड़ो, सॉल्ट टैक्स तोड़ो, बाकी जितनी भी सब चीजें हैं मनवा ली थी यहाँ पे, मेन तो ये चीजें थी। लेकिन यहाँ पे जब साइन हुआ, ये हुआ दिल्ली के अंतर्गत, इसीलिए इसको दिल्ली पैक्ट के नाम से भी जानते हैं। 5 मार्च 1931 को ये साइन हुआ था ये pact. So now the year is yes 1931, 1931 is the correct answer, 1931। Okay, uh, एक दो बच्चे इसमें कह रहे हैं कि सर जीए लाइव कब से स्टार्ट होगा, जो मेरा पेड कोर्स था। ओके, जीए लाइव की क्लासेस जो हैं आज कल कल स्टार्ट हो जाएंगी हमारी, मैं उसमें भी डालूंगा टेलीग्राम पे, क्योंकि आज सभी ऑफिस वगैरह में छुट्टी है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि मैं तो घर से क्लासेस ले रहा हूं अपनी, ठीक है। तो यूट्यूब हो जाता है, लेकिन ये जो पीछे पेड वाली क्लासेस का हैंडल करना होता है तो छुट्टी है, तो कल हम स्टार्ट करेंगे। और उससे पहले आप लोगों को पता था, मतलब कोई दिक्कत चल रही थी मेरी, ठीक है, फैमिली में। और फैमिली में दिक्कत क्या थी, मम्मी और मम्मी बीमार थे और मैं सबसे बोल के गया था कि मैं छुट्टी ले रहा हूँ कुछ टाइम के लिए, and then I will start, ठीक है जी, कल से स्टार्ट हो जाएगा आपका। चलिए जी, 1931 is the correct answer, answer number B is the correct one. Clear हो गया आप लोगों को। सो ये हो गया जी 30 में आपका सिविल डिसोबीडियंस, 32 इसमें रामसे मैकडोनल्ड अवार्ड जो कि कम्युनल अवार्ड था ये घोषित किया गया था रामसे मैकडोनल्ड ने। और 32 में ही गांधी अंबेडकर पैक्ट साइन हुआ था जिसमें रिजर्वेशन देने की बात करी गई थी। पॉइंट समझ आया, रिजर्वेशन देने की बात करी गई थी। और दूसरी बात यहां पे ये है कि रिजर्वेशन देने तो बात करी गई, लेकिन इसमें साइन किस किस के हैं, अंबेडकर जी के, और अंबेडकर जी के साथ किसके हैं, मदन मोहन मालवीय जी के साइन किए गए हैं। So this is very important. 34 Congress socialist party बनी थी, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी बनी थी, Acharya Narendra Dev was the chairperson, ठीक है, राम मनोहर लोहिया, ऐसे सारे लोग इन्वॉल्व थे यहाँ पे। 31 is the correct one, 31। चलिए अगला क्वेश्चन बताइए। इनमें से कौन सा पार्ट है जहां पे इमरजेंसी प्रोविजंस जो है, आपातकालीन प्रावधान जो हैं आपके देखने को मिलते हैं? यहां पे आपातकालीन प्रावधान जो है कौन से देखने को मिलते हैं? सो, कुछ पार्ट्स हैं यहाँ पे। पार्ट 9 की अगर मैं बात करता हूं तो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन की बात आती है यहाँ पे। पार्ट 13 की अगर मैं बात करता हूं ट्रेड कॉमर्स की बात आती है यहाँ पे। पार्ट 16 की अगर हम बात करते हैं, यस स्पेशल प्रोविजन आती है रिजर्वेशन के लिए एस सी एस टी और सब चीजों की रिजर्वेशन। पार्ट 18 की अगर मैं बात करता हूं तो ये आती हैं इमरजेंसी प्रोविजंस के बारे में, तो answer number D is the correct answer. Part 18 जो है ये बात करता है इमरजेंसी प्रोविजन। अगर आपसे पूछा इमरजेंसी प्रोविजन हमने कहां से बोरो करी है, तो आपका आंसर बनेगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। अब आप लोग चिल्लाएंगे, क्या चिल्लाएंगे, sir Germany, sir Germany, sir Germany, लेकिन आप लोग पता है क्या करते हैं, जस्ट देखते हैं और उसमें टिक कर देते हैं, फटाफट टिक कर देते हैं कि हाँ यही आंसर बनेगा। जर्मनी से हमने ये लिया था कि आपके जो फंडामेंटल राइट हैं ये अबॉलिश हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे ड्यूरिंग इमरजेंसी, ये चीज हमने ली थी। लेकिन इमरजेंसी प्रोविजंस जो हैं हमने 1935 के एक्ट से ली थी। पॉइंट समझ आया? और आप में से काफी बच्चे ये कहेंगे सर नहीं नहीं जर्मनी आएगा, जर्मनी आएगा, जर्मनी आएगा, और वो गलत हो जाएंगे और फिर पेपर में कौन याद आएंगे, विपिन सर नजर आ जाएंगे। ठीक है, यस, तो answer number D is the correct answer, answer number D. चलो अगला आंसर बताइए। यस, राइट टू एजुकेशन जो बात करता है, ये कौन सा अमेंडमेंट एक्ट है जो राइट टू एजुकेशन के बारे में बात करता है? एजुकेशन की अगर मैं बात करता हूं तो 11वीं फंडामेंटल ड्यूटी आती है हमारी, 21 ए आपका आर्टिकल नंबर आता है, आर्टिकल नंबर 40 ये फंडामेंटल राइट में आता है, आर्टिकल 45 जो directive principle of state policy में आता है, ये सब चीजें देखने को मिलती हैं। 86 अमेंडमेंट एक्ट 2002 में देखने को हमें मिलता है। So this is very very important, this is the right to education. और एजुकेशन कौन सी लिस्ट में आता है? Education is in the concurrent list, समवर्ती सूची में देखने को हमें मिलता है, समवर्ती सूची में। क्लियर हो गया आप लोगों को? Yes, answer number B is the correct answer, answer number B. 92nd amendment की अगर मैं बात करता हूं, यहाँ पे बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली, ये चार भाषाएं जो हैं हमारी ऑफिशियल भाषाएं ऐड करी गई थी आठवें स्केड्यूल के अंतर्गत, और 18 से नंबर पहुंच गया था 4 ऐड करके टोटल 22। सो अब टोटल 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं हमारी, तो वो 92nd द्वारा जो है चार भाषाएं ऐड करी गई थी। So this is very very important point. Clear हो गया आप लोगों को जी? Answer number B is the correct answer. चलिए अगला आंसर बताइए। इंडस वैली साइट्स में एक्चुअल रिमेन्स हमें राइनोसिरोस के कहां पे मिलते हैं? राइनोसिरोस गैंडा जिसे हम कहते हैं, क्लियर। और राइनोसिरोस की बात करूं, इंडिया में काजीरंगा नेशनल पार्क है, वो वन हॉर्न राइनो के लिए फेमस है असम के अंतर्गत, ठीक है। लेकिन हम बात कर रहे हैं इंडस वैली साइट में। इंडस वैली साइट में सबसे ज्यादा मतलब रिमेन राइनोसोरस के हमें कहां पे मिले हैं? That is in the Amri में। Answer number D is the correct answer, Amri is the right one, D option.
यहाँ पे जो मोहनजोदारो है ये ये पाकिस्तान में है और यहाँ पे हमें ग्रेट बाथ, ग्रेट ग्रेनरी, ये सब चीजें मिली हैं। पशुपति महादेव की सील मिली है, माउंट ऑफ द डेड कहते हैं, ओएसिस ऑफ द सिंध कहते हैं, सिंध में उपजाऊ भूमि के नाम से भी जाना जाता है। हड़प्पा पहली साइट डिस्कवर करी गई थी। Six granaries in the row, छह ग्रेनरीज जो हैं एक ही रो में हमें देखने को मिलती हैं, वो हमें यहाँ पे देखने को मिली। काली बंगन यहाँ पे ब्लैक बैंगल्स देखने को हमें मिली। ये सब चीजें हमें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। तो answer number D is the correct answer, Amri is the right one, Amri. Clear हो गया? Yes, answer number D is the correct one, answer number D. So guys ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। सो आई होप आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और किस तरीके की क्लासेस लगती हैं आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बाकी जितने भी पीडीएफ्स हैं मैं अभी जस्ट क्लास को खत्म होने के बाद ही आपके टेलीग्राम चैनल के ऊपर यहाँ पे शेयर कर दूंगा। डॉक्टर विपिन गोयल के टेलीग्राम चैनल के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। कोई पेपर हो, डाउट्स हो, एग्जाम हो, यहाँ पे आप मुझे सेंड कर सकते हैं। और थैंक यू सो मच। ठीक है, सो ये थे आज हमारा जो है सेट नंबर सेवन। तो कल हम इसी टाइम डिस्कस करेंगे सेट नंबर एट, और शाम को भी हम आज क्लास लेंगे। शाम को भी एक क्लास होगी आप लोगों की सेम टाइम नाइन पी एम, ठीक है। तो और भी हम देखेंगे कौन सी चीज़ें हैं वहाँ। शाम को तो हम एक सब्जेक्ट वाइज क्लासेस डिस्कस करते हैं। देखूंगा आज मैं कौन सी क्लास पढ़ाऊँ, इकोनॉमी पढ़ा दूँ या पॉलिटी पढ़ा दूँ या हिस्ट्री पढ़ा दूँ, मतलब एमसीक्यू की फॉर्म में। सो वो हम चीज़ें डिस्कस करेंगे। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? सो गाइज ये थे question. So thank you so much. अच्छे से प्यार बना के रखें और अच्छे से हम भी आगे बढ़ते चले जाएंगे, इकट्ठे बढ़ेंगे, इकट्ठे काम करेंगे। So thank you so much, good luck, take care, bye bye, जय हिंद, दोनों हाथों से।